जय गुरु। जगत जननी श्री श्री बड़मा के संबंध में परम प्रेम श्री श्री ठाकुर जी कुछ बोले हैं, तो उसके बारे में आलोचना करते हैं। श्री श्री ठाकुर बोले हैं, नारियों की सार्थकता मातृत्व में है। प्रकृत मातृत्व स्फुरण जब लड़कियों में होता है तब स्त्री के माध्यम से भी स्वामी को मातृत्व का स्पर्श मिलता है। संतान की स्वास्थ्यता और पुष्टि के लिए माताओं में जिस तरह एक पागलपन रहता है, स्वामी के लिए भी वैसा ही होता है। माँ के चले जाने के बाद बड़ी बहू में वैसा भाव मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई दिया। अधिकतर समय तो वो घर में रहती है, लेकिन मैं देखता हूँ यदि मैं तीन बार छींकता हूँ वो भी उसको पता चल जाता है। मान लो खाने बैठा हूँ, खट्टा खाऊंगा, बोली बार बार जैसा छींक आ रहा है, आज खट्टा खान ठीक नहीं है। ऐसा भाव देखकर मुझे अच्छा लगता है। चर्चा के बीच श्री श्री ठाकुर ने कहा है, आवर्षण या अनिच्छा अभी भी आता है, अटेंशन ब्रेक या मनोयोग टूट हो जाता है। अटेंशन ब्रेक या मनोयोग टूटने होने से ही मेमोरी फेल या स्मरण शक्ति अक्रिय कर जाती है। बड़ी बहू का लेकिन ऐसा नहीं होता है। सब कुछ है उसके पास, मगर अब बहुत कुछ खो गया है। बर्तन वगैरह अभी भी सुंदर तरह से सजा कर रखती है। जय तु जननी में से दीप रखी पंचम खंड। जगत जननी श्री श्री बड़मा के प्रति परम प्रेम श्री श्री ठाकुर के भावोद्गार। तुम स्वाधी सती स्वामी परायण हो, तुमको फिर मैं क्या शिक्षा दूंगा, बल्कि मैं ही तुम्हारे निकट तुम्हारी स्वामी भक्ति की शिक्षा पाने की उपयुक्त हूँ। संभव हो तो तुम ही जहाँ तक हो सके ले चलो। जो स्त्री स्वामी को साक्षात देवता मानकर स्वामी सेवा देव सेवा समझकर स्वामी के सुख में सुखिनी, स्वामी के दुख में दुखिनी होती है, जो रमणी स्वामी के बिना और कुछ भी नहीं जानती है, ऐसी देवी के निकट मुझे बहुत कुछ सीखना है।
आप लोगों के ठाकुर यदि नारी देह धारण करके जन्म लेते तो उनका जो रूप होता वही यह बड़ी बहू है। बड़ी बहू यदि स्वस्थ रहती तो मैं शायद अतिशीघ्र स्वस्थ हो जा सकता। बड़ी बहू नहीं रहने पर मेरा लोक जीवन ऐसा निरुद्वेग नहीं होता। जय गुरु।